हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूँ उमा और आपका स्वागत है मेरी किचन में। आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी और आलू के नगेट्स। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी होते हैं। ये देखिए, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम खोखले और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी होते हैं। तो चलिए इसकी रेसिपी शुरू करते हैं। तो suji nuggets बनाने के लिए यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले ली है, जिसमें मैंने डाल दिया है डेढ़ कप पानी। डेढ़ कप पानी डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच नमक या स्वाद के अनुसार नमक और डाल देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। आप लहसुन नहीं खाते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। आधा चम्मच डाल देंगे chilli flakes, red chilli flakes. अगर आपके पास Red chilli flakes नहीं है तो आप रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। Black pepper powder यानी काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच और थोड़ा सा इसमें फ्लेवरिंग लाने के लिए हम इसमें डाल देंगे ये Pizza seasoning या ऑरिगेनो के पाउच जो आते हैं वो भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक कप सूजी। डेढ़ कप हमने पानी लिया था, उसके लिए हम इसमें डाल देंगे एक कप सूजी। तो जैसे ही सूजी का नेचर है वो गर्म पानी में डाल के गर्म पानी को ऑब्ज़र्व कर लेती है तो इसी तरह से सूजी जो है वो पानी को ऑब्ज़र्व कर लेगी और इसमें पक भी जाएगी धीरे धीरे तो इसी तरह से हम इस सूजी को पका लेंगे चलाते हुए और इसका एक अच्छा सा डो बना लेंगे। ये इसमें देखिए चलाते चलाते इस तरह से सूख गई है और इसका ये डो जैसा बनने लग गया है। तो इसी स्टेज तक हमें सूजी को इसमें पका लेना है। बहुत ज़्यादा इसको ड्राई नहीं करना है, बस इसका जो मॉइस्चर है वो थोड़ा सा कम हो जाए, जो ये बाइंडिंग के लायक हो जाए, इतना ही हमें इसे चलाना है। ये देखिए, ये अपने आप ही पैन छोड़ने लग गई है तो इसका मतलब है कि जो हमारा डो है ये रेडी है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पे मैंने गैस बंद कर दी है। तो यहाँ पे एक बोल ले लेंगे। जब तक हमारी सूजी ठंडी हो रही है तब तक हम यहाँ पे मैंने दो उबले हुए आलू लिए हैं, उसको हम ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो मैशर से मैश करके भी इसको डाल सकते हैं। बस ध्यान रहे कि इसमें गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए आलू की। तो अच्छे से या तो इसको ग्रेट कर लें या किसी मैशर से इसको मैश कर लें। तो यहाँ पे इसको मैंने ग्रेट कर लिया है सारे आलू, दो आलू को। आप चाहें तो सूजी की क्वांटिटी बढ़ा रहे हैं तो आप आलू की क्वांटिटी भी बढ़ा सकते हैं। और हम इसे एक बार अच्छे से हाथों से भी मैश कर लेंगे जिससे कि इसमें कोई गुठली ना रहे। तो हमने ये आलूओं को भी अच्छे से मैश कर लिया है। बस इसमें कोई गुठली नहीं होनी चाहिए, नहीं तो नगेट्स बनाते समय हमें प्रॉब्लम आएगी। तो यहाँ पे हमारी जो सूजी है वो भी थोड़ी सी ठंडी हो गई है। हमें इसे बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, बस ये हाथ लगाने जितनी हो जाए यहाँ पे उसको उतना ही ठंडा करना है। तो इसे जो हमने आलू ग्रेट करके रखे हैं इसमें मिला लेंगे और ऊपर से डाल देंगे हम इसमें दो चम्मच चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसमें एक चम्मच मैदा या एक चम्मच कॉर्नफ्लावर भी डाल सकते हैं। और वैसे ये ऑप्शनल है, इसमें थोड़ी सी बाइंडिंग अच्छी से हो जाती है ये डालने से, इसलिए हम इसमें ये यूज़ कर सकते हैं। अगर आप ये नहीं यूज़ करना चाहते हैं चावल का आटा, मैदा या कॉर्नफ्लावर, तो आप इसको ना यूज़ करें। तो यहाँ पे एक अच्छा सा डो बना लिया है हमने, ये देखिए।
अब हम इसमें मिला देंगे धनिया की पत्तियाँ। अगर आप इन नगेट्स को स्टोर करना चाहते हैं काफ़ी टाइम तक जिपलॉक बैग में डाल के तो आप इसमें अभी धनिया की पत्तियाँ ना डालें। अगर आप इन नगेट्स को अभी बना रहे हैं तो आप इसमें जितना पोर्शन अभी आप बना रहे हैं उसमें ये धनिया की पत्तियाँ मिला लीजिए। तो यहाँ पे मैं अभी सारा ही बना रही हूँ तो इसलिए मैंने अभी सारे में बना, मिला ली हैं धनिया की पत्तियाँ। आइए जो हम नगेट्स बना रहे हैं, इसे आप एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं किसी जिप लॉक बैग में डाल के। तो ये हमने डो बना लिया है, अब हम क्या करेंगे, हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इस तरह से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और उसे हाथों में रोल करते हुए किचन टॉप पे या कहीं फ्लैट टॉप पे आप इसको इस तरह से सिलेंड्रिकल रोल कर लेंगे। इस तरह से मैंने इसे रोल कर लिया है, ये देखिए थोड़ा सा लंबाई में बराबर शेप का चारों तरफ़ से ये पूरा एक साथ लंबा होना चाहिए, एक साथ इसकी मोटाई होनी चाहिए और इस तरह हम इसके छोटे छोटे नगेट्स काट लेंगे। मैं इन्हें छोटे नगेट्स के शेप में काट रही हूँ। आप चाहें अपनी इमेजिनेशन से किसी भी शेप का इसको काट सकते हैं, आप चाहें तो इसे राउंड बना सकते हैं, गोल बना सकते हैं। आप इन्हें कटलेट्स के शेप का भी बना सकते हैं। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा हाथों में लेके इस तरह से इसको हम शेप दे देंगे नगेट्स की। ये बच्चों को खाने में बहुत अच्छा लगता है, एकदम उन्हें नगेट्स जैसा लगेगा खाने में। तो इस तरह से हम इसकी शेप बना लेंगे। ये देखने में भी बहुत अच्छी लगती है इनकी शेप इस तरह वाली। बाकी शेप तो आप अपनी पसंद की, अपनी इच्छा से जो मर्ज़ी शेप बना सकते हैं। तो इस तरह से मैंने सारी शेप इसमें बना ली है। ये देखिए मैंने नगेट्स बना लिए हैं। अब आप चाहें तो इन नगेट्स को इसी तरह से जिप लॉक बैग में डाल के एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। बस ध्यान रहे कि अगर आप जो नगेट स्टोर कर रहे हैं, उसमें धनिया पत्ती ना डालें। धनिया पत्ती डालने से ये ख़राब हो जाते हैं तो अगर आप इन्हें स्टोर कर रहे हैं तो आप इन्हें बिना धनिया पत्ती डाले बना लें और जिप लॉक बैग में डाल के स्टोर कर लें। तो चलिए इन्हें फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने तेल चढ़ा दिया है। तेल गर्म हो गया है। तेल को हम मीडियम टू हाई रखेंगे, बहुत ज़्यादा लो पे नहीं रखेंगे, नहीं तो इसमें तेल भर जाएगा। तो इस तरह से इसको डाल देंगे। इन नगेट्स की स्पेशलिटी ये है कि ये कढ़ाई में जाने के बाद चिपकते नहीं हैं एक दूसरे से और बिल्कुल खिले खिले अलग अलग रहते हैं। तो अभी जब तक ये तेल में फर्म नहीं हो जाते हैं, तब तो हम इन्हें टच नहीं करेंगे। जब ये तेल में थोड़े से फर्म हो जाएँगे, तब हम इन्हें टच करेंगे। तो इस तरह से इसे एक दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो एक दो मिनट के बाद ये थोड़े से फर्म हो गए हैं तो अब इन्हें इस तरह से हल्का हल्का चला लेते हैं। और हमें इससे अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हमें इन्हें फ्राई कर लेना है। ये देखिए थोड़ा थोड़ा चलाते रहेंगे जिससे कि चारों तरफ़ से इन पे अच्छा सा कलर आ जाए। और बहुत अच्छा सा ब्राउन कलर आने तक हमें इन्हें फ्राई करना है। ये देखिए, इस तरह से एकदम गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, कितने अच्छे दिख रहे हैं ये। ये देखिए, इस तरह का कलर एकदम आ जाए। इस तरह का कलर लाने में आपको इसको एक बैच को फ्राई करने में कम से कम छः से सात मिनट आराम से लग जाएँगे। सूजी को फ्राई होने में थोड़ा सा टाइम लगता है तो आप इसको पेशेंस के साथ फ्राई करें। पाँच से छः मिनट आराम से दें इसको फ्राई करने में, तभी इसका इतना अच्छा गोल्डन कलर आता है। ये देखिए, कितना अच्छा गोल्डन कलर आ गया है इसमें।
ये देखिए इस तरह से। और ये देखने में भी कितने सुंदर लग रहे हैं। इसी शेप के नगेट्स खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो इसी तरह से मैं अपने बाकी के नगेट्स भी फ्राई कर लूँगी। ये देखिए मैं इन्हें एक साथ डाल रही हूँ, तब भी ये जो फ्राई तेल में जाके आपस में चिपकते नहीं हैं। और जब फ्राई होते हैं तो अपने आप ही अलग अलग हो जाते हैं। तो मैंने दूसरा बैच भी फ्राई कर लिया है और इसे भी मैं निकाल लूँगी। तो यहाँ पे हमारे सारे नगेट्स बन के रेडी हो गए हैं। ये देखिए इन पे कितना अच्छा कलर आया है। इसी तरह का गोल्डन ब्राउन एकदम कलर आ जाने तक हमें इन्हें फ्राई करना होता है। और यहाँ पे मैंने सारे नगेट्स को फ्राई कर लिया है। आप इसे किसी टिश्यू पेपर पे निकाल सकते हैं और यहाँ पे सारे नगेट्स बन के तैयार हो गए हैं। तो आज मैं इन्हें पीनट चटनी या मूंगफली की चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। ये मूंगफली की चटनी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसकी रेसिपी में मैं आगे आने वाली वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो आज की अगर मेरी ये इसके देखिए, मैं आपको एक तोड़ के दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये कितने खाने में कितने अच्छे लगते हैं। ये ऊपर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से खोखले होते हैं क्योंकि हमने इसमें ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ आलू डाला है। तो ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। ये देखिए, पीनट चटनी के साथ तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप चाहें तो इसे अपने मनपसंद किसी भी चटनी के साथ खा सकते हैं। तो आज की मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन है उसे दबाएं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें। Thank you.